बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं कड़ी छोला। बहुत मज़े की, बहुत आसान रेसिपी है, बहुत कम अज्जा के साथ ही बनाई जाती है और बिल्कुल ओरिजिनल रेसिपी है। असल रेसिपी हम आपको बताते हैं कड़ी छोले की। एक कप छोले की रेसिपी बता रहे हैं। एक कप छोला सॉसपैन में डाल देंगे, चार कप पानी डालेंगे और हाफ़ टी स्पून मीठा सोडा डाल देंगे। दस या आठ घंटे के लिए रख देंगे। तो हमने इसे दस घंटे के लिए रखे थे और इसका पानी हम फेंक देंगे। इस पानी में काफ़ी स्मेल आ चुकी है तो ये पानी निकाल देंगे और साफ़ पानी डाल के छोले धो लेंगे, काफ़ी इसकी सारी स्मेल निकल जाए। तो हमारे छोले ये धुल के तैयार है। एक बाउल में इसे हम निकालेंगे और एक देगची लेंगे, चूल्हे के ऊपर रखेंगे, तीन टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे और इस ऑयल डालने के बाद जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे, हाफ़ टी स्पून। ज़ीरे में लाइट कलर आ जाए तो फिर हम छोले डालेंगे। इस चीज़ का ख्याल करना है, ज़ीरे को जलाना नहीं है। आप ज़ीरे को जला देंगे तो टेस्ट वैसा ही बनेगा। तो लाइट सुनहरी करना है और फिर छोले डाल देंगे। छोले डालकर हम फटाफट हिलाएंगे। फिर हिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे पानी, एक लीटर। एक लीटर पानी डालना है एक कप छोले में। तेज़ आंच कर देंगे और हल्दी हाफ़ टी स्पून, नमक थोड़ा सा डाल देंगे, बिल्कुल दो तीन चुटकी, और अच्छे से मिक्स करेंगे। तेज़ आंच में जब इसमें बॉयल आ जाएगा तो हम हल्की आंच करेंगे और तो इसमें बॉयल आ चुका है। हल्की आंच करेंगे और कवर लगा देंगे। हम तब तक पकाएंगे हमारे छोले गल ना जाए। तो हमारे छोले ये पक रहे हैं। देखिए ये छोले अच्छे से गल चुके हैं। तकरीबन हमने तीन घंटे या चार घंटे इन्हें पकाया था, बस गलाना है। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ऐसे गले हुए होने चाहिए। ये तैयार है, ठीक है। अब हम हल्की आंच में से रहने देंगे और एक और तैयारी करते हैं। तो देखिए हमारे पास होममेड दही है, घर का जमा हुआ दही है ये। तो एक बाउल में हम दही डालेंगे। जिस चमचे से डाल रहे हैं ये चमचा है डिश वाला, जिससे डिश में से सालन निकाला जाता है, ये वो चमचा है। दो टेबल स्पून फुल भर के डिश वाला चमचा फुल भर के डाल देंगे। और फिर इसमें हम डालेंगे बेसन दो टेबल स्पून। दो टेबल स्पून बेसन है, दो बड़े चमचे दही के हैं, तो दो टेबल स्पून बेसन डालेंगे। बेसन डालने के बाद हम बहुत अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। तकरीबन हम पानी डालेंगे 200 ग्राम। ये पानी डाल देंगे और फिर दोबारा से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से हमें हैंड बीटर से इसे मिक्स करना है, फेंटना है। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी हाफ़ टी स्पून, सुरख मिर्च अपने टेस्ट के मुताबिक मैं एक टीस्पून डाल रही हूँ, नमक अपने टेस्ट के मुताबिक मैं एक टीस्पून डाल रही हूँ और ये अच्छे से मिक्स करेंगे।
अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम छोले में डाल देंगे। हल्की आंच में देखिए हमने छोला रखा हुआ था, ये सारा बैटर डाल देंगे। तेज़ आंच करेंगे और इसको तब तक हिलाते रहेंगे, बॉयल ना आ जाए। ये देखिए जो कढ़ी छोला बनाते हैं ना पतला होता है ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है। बस एक इसका तरीका होता है कितना इसका रखा जाता है कढ़ी छोले का शोरबा हम आपको भी दिखाएंगे जब ये पक जाएगा। देखिए इसमें बॉयल आ चुका है, बहुत अच्छे से इसकी थिकनेस बन चुकी है। अब हल्की आंच करेंगे, कवर लगा देंगे और 20 मिनट के लिए कवर लगाएंगे हल्की आंच करके। बहुत हल्की आग आंच में हमें पकाना है। तो 20 मिनट बाद ये देखिए कढ़ी छोला बन के तैयार है। ये प्लेट कैसे बनाई जाएगी छो, कढ़ी छोले की वो भी हम आपको बताएंगे। ये देखिए थिकनेस आपको चेक कराते हैं, ऐसी थिकनेस होनी चाहिए। बहुत मज़े का कढ़ी छोला बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल ओरिजिनल रेसिपी है। आप भी देख चुके हैं कितनी ज़बरदस्त रेसिपी है। जब आप ट्राई करेंगे ये रेसिपी आपके घर में सबको बहुत पसंद आएगी। तो एक प्लेट बना के दिखा रहे हैं हम आपको। इमली का पल्प एक टेबल स्पून डाल देंगे। आपको जितनी खटाई पसंद है अपने टेस्ट के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं खटाई। और प्याज डालेंगे अपने टेस्ट के मुताबिक, आपको कितनी प्याज पसंद है। चाट मसाला है ये हमारा दही भल्ला मसाला, इसकी रेसिपी हमने आपको दी है। और फिर हम डालेंगे पापड़ी। बहुत मज़े के हमारे कड़ी छोले बन के तैयार हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।